Hi guys, my name is Nitish and you're welcome to my YouTube channel. So कुछ दिन पहले मुझे एक कॉलेज में इनवाइट किया गया फॉर अ मीटअप। वहाँ पर मैं एक पैनलिस्ट था, तो लोग मुझसे क्वेश्चंस पूछ रहे थे और मेरा काम था उनको आंसर करना। वहाँ पर मुझसे एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा किसी ने। क्वेश्चन था कि आपका ये जो यूट्यूब चैनल है CampusX, इसको लेकर के आपका विजन क्या है? तो ये क्वेश्चन मुझसे मेरे फ्रेंड्स बहुत पूछा करते थे और मैं बहुत सिंपल सा आंसर करता था कि देख भाई, चार साल पहले मैंने ये चैनल शुरू किया था, हज़ार वीडियोस डाल चुका हूँ Data Science के ऊपर और अलॉन्ग the way fortunately बहुत बड़ी एक डेढ़ लाख लोगों की फैमिली बन चुकी है। आगे भी यही प्लान है, और वीडियोस डालेंगे और लोगों की हेल्प करेंगे, होपफुली ये फैमिली और ग्रो करेगी। तो यही सिंपल सा आंसर मैंने वहाँ भी चिपका दिया। बट जब मैं वापस घर आया तो मेरे मन में ये क्वेश्चन अटक गया। मुझे लगा कि विजन को लेकर के शायद थोड़ी और क्लैरिटी होनी चाहिए मेरे दिमाग में। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं इस चीज़ के बारे में और सोचूंगा और मैंने सोचा, मैंने तीन चार दिन सोचा और फिर मुझे ऐसा लगता है कि मुझे मेरा विजन मिल गया। आ, वही विजन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो I personally believe कि A I is the future, artificial intelligence, और ऐसा दूर का फ्यूचर नहीं है, it has already arrived. हमारी लाइफ में ऑलरेडी हम ऐसे टूल्स, सॉफ्टवेयर्स यूज़ करने लग गए हैं जो ए आई इनेबल्ड है। एंड I personally feel कि अगले दस सालों में ए आई दुनिया को बहुत तरीक़ों से बदल के रख देगा, ठीक वैसे ही जैसे Software ने पिछले बीस पच्चीस सालों में किया। And I am very optimistic, honestly speaking. मुझे लगता है कि ए आई जब कम्प्लीटली हमारी लाइफ के अलग अलग एस्पेक्ट्स में आ जाएगा तो हमारी लाइफ और इम्प्रूव करेगी। एक और चीज़ जिसको लेके मैं बहुत ऑप्टिमिस्टिक रहता हूँ वो ये है कि मुझे लगता है कि इंडिया एक बहुत क्रिटिकल, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इस ए आई रिवॉल्यूशन में। तो मुझे लगा कि मेरा जो विज़न होना चाहिए वो इन दोनों चीज़ों के इंटरसेक्शन पे होना चाहिए कि A I is going to be the future और ए आई के रिवॉल्यूशन में इंडिया का रोल बहुत क्रिटिकल है। तो मुझे ऐसा लगा कि मेरा विज़न ये होना चाहिए कि मुझे CampusX को एक ऐसे प्लेटफॉर्म की तरह डेवलप करना है अगले पाँच सालों में, दस सालों में, जहाँ पर इंडिया में लोग इस प्लेटफॉर्म पे आए, ए आई सीखें और फिर उसको अलग अलग एस्पेक्ट्स में अप्लाई कर पाएँ। So I want CampusX to become a leading platform to learn artificial intelligence. That's the vision that I should go for. So इस विजन के आने के बाद सबसे पहले तो बहुत खुशी हुई कि यार एक बड़ा सा एक गोल दिखाई दे रहा है जो मुझे अचीव करना है अगले पाँच सालों में, दस सालों में। But at the same time थोड़ा सा डर भी लगा कि ये विजन बहुत बड़ा है, करोड़ों लोग हैं इंडिया में और सबको ए आई सिखाना It would be a difficult task and considering A I is a fast evolving field हर घड़ी कुछ ना कुछ इनोवेशन होता रहता है। पिछले एक सालों में तो पता नहीं कितनी नई चीज़ें आ गई एआई में। तो अगर मैं अकेले ये चीज़ करने निकलूँ कि मुझे अच्छे से एआई सभी को पढ़ाना है तो ये काम बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है because I can already see this कि मैं अकेले सारी चीज़ें कवर तक नहीं कर पा रहा। Uh, पिछले एक साल में कम्प्लीटली नई फील्ड इवॉल्व करके आ गई जनरेटिव एआई एंड मैं इतना पीछे चल रहा हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे कि मैंने अभी तक शायद उसके ऊपर एक वीडियो भी नहीं डाला। तो मुझे एक बात समझ में आई कि अगर ये मेरा विज़न होने वाला है तो ये विज़न मैं अकेले अचीव नहीं कर सकता। And that's when I decided कि Campus X can not be a YouTube channel जो सिर्फ एक बंदा चलाता है और सिर्फ एक बंदे के वीडियोस उस चैनल पे आते हैं। It should actually become a platform जहाँ पर there are a bunch of individuals, multiple teachers हैं और सभी बहुत अच्छे हैं uh, और वो सब मिल करके उस प्लेटफॉर्म पे A I related education impart करते हैं। तो मैंने डिसाइड किया है कि I am going to hire a few teachers, initially obviously part time, but अगर सब कुछ अच्छा रहा तो maybe full time also. But this video is about this only. So इस वीडियो के थ्रू मैं उन लोगों तक पहुंचना चाहता हूँ uh, इस कम्युनिटी में जो दो चीज़ों में इंटरेस्टेड है। पहला artificial intelligence, AI, data science, machine learning, जो भी बोलना है बोल सकते हो आप, और दूसरा पढ़ाने में। अगर आप एक ऐसे इंडिविजुअल हो जो बहुत पैशनेट है एआई को लेकर के and at the same time आप बहुत पैशनेट हो टीचिंग को लेकर के, पढ़ाने को लेकर के, और आपको लगता है कि आपके अंदर वो टैलेंट है कि आप कोई बहुत डिफ़िकल्ट टॉपिक बहुत अच्छे से समझा सकते हो सामने वाले को, तो ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इनवाइट कर रहा हूँ कि आप आओ और मेरे साथ CampusX पे कंट्रीब्यूट करो, साथ में काम करो, और ये जो बड़ा सा विजन है इंडिया को एआई इनेबल्ड बनाने का, इसमें हेल्प मी, ठीक है। तो गोइंग फॉरवर्ड अब इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा डिटेल्स शेयर करके बताने वाला हूँ कि एग्जैक्टली हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं सामने वाले से, और आप अगर as a platform, as a teacher इस प्लेटफॉर्म पे ज्वाइन करते हो तो आपको क्या मिलेगा।
तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अगर आप एज अ टीचर ज्वाइन करते हो CampusX तो आपको क्या मिलेगा।
तीन चार चीज़ें मैं सोच पाया आपके साथ जल्दी से डिस्कस करता हूँ। सबसे पहली चीज़ है ऑब्वियसली अर्निंग। सो जो भी आप हमारे साथ यहाँ पे पढ़ाओगे, जितना भी टाइम आप यहाँ पे स्पेंड करोगे, for that we will pay you. और हमने एक रेंज सोच रखा है। Currently that range is between fifteen hundred to thirty five hundred rupees per hour. तो आप जितने भी घंटे यहाँ पर पढ़ाओगे आप उसको मल्टीप्लाई कर सकते हो विथ दिस रेंज। ये रेंज क्यों है? बिकॉज हम आपके एक्सपीरियंस और आपके परफॉर्मेंस के बेसिस पे आ, ये नंबर डिसाइड करेंगे। आ, जो भी है मेरे हिसाब से बहुत इंडस्ट्री स्टैंडर्ड को मैच करने वाला है। आ, अगर आप पंद्रह से बीस घंटे भी यहाँ पे स्पेंड करते हो तो भी आप एक बहुत हैंडसम सैलरी उठा सकते हो आ, महीने के हिसाब से। सेकेंड जो चीज़ है जो अच्छी है मेरे हिसाब से वो ये है कि this is going to be a fully remote job. मतलब आपको फिजिकली कहीं आने जाने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आप लाइव लेक्चर्स लोगे या वीडियोस बनाओगे आप अपने घर पे बैठ के बना सकते हो। थर्ड इज कि जो भी लोग बहुत एक्सेप्शनली अच्छा परफॉर्म करेंगे, जिनका फीडबैक बहुत अच्छा आएगा हमारे स्टूडेंट्स की तरफ से, उन लोगों को हम कंसिडर करेंगे फॉर फुल टाइम जॉब और the packages would be very very competitive that we can guarantee. And the last one would be कि आपके पास ऑप्शन है एक पर्सनल ब्रांड बनाने का। आज की डेट में CampusX पे महीने के हिसाब से अराउंड दो लाख लोग आते हैं Data Science सीखने के लिए। आपके पास ये अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने टीचिंग के थ्रू इतने लोगों तक पहुँच सकते हो। अ, अगर आपका कंटेंट अच्छा है तो ये लोग पलट के आपको भी फॉलो करेंगे और आपके पास चांस होगा अपना एक नेटवर्क बनाने का। और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि अपना नेटवर्क अगर अच्छा है तो वो आपको कितने तरीकों से फ़ायदा पहुँचा सकता है। सो ये चार पर्क्स मुझे दिखाई दिए जो आपको मिल सकते हैं अगर आप हमें ज्वाइन करते हो। अब ऑब्वियसली आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि what is the eligibility eligibility criteria, कौन अप्लाई कर सकता है। सो आई पर्सनली फील कि टीचर कोई भी हो सकता है। uh, ज़रूरी नहीं है कि उसको गूगल में काम करना हो, मतलब गूगल का एम्प्लॉय है तभी वो अच्छा पढ़ा सकता है। I personally feel anyone can teach. So इसलिए हमने कोई एज सच क्राइटेरिया नहीं रखा है। Anyone can apply for this position. There is just one requirement and that is कि ये जो स्क्रीन पे आपको आठ अलग टॉपिक्स दिखाई दे रहे हैं, आपको इनमें से कोई एक टॉपिक, एटलीस्ट कोई एक टॉपिक अच्छे से आना चाहिए। Machine learning, deep learning, gen A I, M L ops, N N L P, computer vision, इनमें से अगर आपको कोई एक टॉपिक भी बहुत अच्छे से आता है तो आप अप्लाई कर सकते हो। एक से ज़्यादा आता है तो और अच्छी बात है, सारे आते हैं वो तो बहुत रेयर बात होगी, बट अगर सारे आते हैं तो फिर तो क्या ही कहना। तो एक ही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और वो ये है कि आपको इन आठ में से एटलीस्ट एक चीज़ बहुत अच्छे से आती हो, ठीक है।
अप्लाई कैसे करना है? बहुत सिंपल है। uh, आपको ये जो वीडियो आप देख रहे हो इसके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस लिंक को ओपन करते ही ये वेब पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मैंने बहुत क्लियरली हायरिंग प्रोसेस समझा रखा है। हम लोग तीन राउंड्स कंडक्ट करेंगे। पहला राउंड बहुत सिंपल राउंड है, हम आपको कुछ टॉपिक्स देंगे, उनमें से किसी एक टॉपिक को पकड़ के आपको एक वीडियो बनाना है, बहुत अच्छा डिटेल्ड वीडियो बनाना है और हमें भेजना है। हम उस वीडियो के बेसिस पे ये डिसाइड करेंगे कि आप अगले राउंड में आओगे या नहीं आओगे, ठीक है। राउंड नंबर टू जो है वो एक्चुअली एक डेमो लाइव सेशन राउंड है। यहाँ पर हमारे कुछ बहुत ट्रस्टेड स्टूडेंट्स हैं, पुराने स्टूडेंट्स हैं, कुछ बीस पच्चीस ऐसे स्टूडेंट्स हैं। हम उनको बुलाएँगे और आपको बुलाएँगे और आपका काम होगा उन स्टूडेंट्स के साथ एक लाइव सेशन कंडक्ट करना ऑन अ पर्टिकुलर टॉपिक। दो घंटे का राउंड लाइव सेशन होगा और आपका गोल ये होगा कि आपको इतने अच्छे से वो टॉपिक पढ़ाना है हमारे स्टूडेंट्स को कि आपका feedback should be greater than four point five, ठीक है। अगर वो फोर पॉइंट फाइव से ऊपर रहता है तो फिर आप राउंड थ्री में जाओगे, which will be a actual live session, जहां पर हम रियल स्टूडेंट्स जो हैं हमारे उनको बुला के लाएंगे, हमारे पेड स्टूडेंट्स को, और आप उनके साथ एक लाइव सेशन करोगे। आ, कितने भी स्टूडेंट्स हो सकते हैं, पचास भी हो सकते हैं, सौ भी हो सकते हैं। अगेन आपको एक टॉपिक दिया जाएगा और आप दो घंटे वो टॉपिक वहाँ पे डिलीवर करोगे और फिर से आपका गोल ये होगा कि आपको फोर पॉइंट फाइव से ऊपर का रेटिंग मेंटेन करना है। अगर आपने ये भी कर लिया तो फिर आप सेलेक्ट हो जाओगे। अब अगर आपके दिमाग में ये आ रहा है कि फोर पॉइंट फाइव तो बहुत ज़्यादा है, तो ये हाई फीडबैक कट ऑफ हमने इसलिए रखा है because we don't want to compromise on quality. हम चाहते हैं कि जो भी लोग यहाँ पे ज्वाइन करें एज टीचर्स वो एक्सेप्शनल टीचर्स हों और बहुत बढ़िया क्वालिटी ऑफ Education प्रोवाइड करें हमारे स्टूडेंट्स को। That is why इसके साथ हम कॉम्प्रोमाइज़ अभी नहीं करना चाहते। अ, अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ठीक है, सब कुछ समझ में आ गया, अप्लाई कैसे करना है। अ, अप्लाई करने का काम बहुत आसान है। आपको टॉप पे यहाँ पे अप्लाई now button दिखेगा, इस पे क्लिक करते ही आप ये गूगल फॉर्म देखोगे। इस गूगल फॉर्म में हमने काफ़ी डिटेल में सारा चीज़ लिख रखा है, आपसे क्या-क्या काम करवाया जाएगा, आपका क्या-क्या स्ट्रेंथ होना चाहिए और आपकी साइड से क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, ये सब कुछ हमने यहाँ पे लिख दिया है। I would highly recommend कि आप एक बार ये सब पढ़ लो। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करने हैं, ईमेल, फ़ोन नंबर, कौन सी सिटी में हो, एज क्या है, जॉब करते हो, स्टूडेंट हो या कुछ और। उसके बाद जो मेन चीज़ है वो आपको यहाँ नीचे मिलेगी।
So this is the place जहाँ पर आपको वो सेट ऑफ टॉपिक्स मिलेंगे जिनमें से किसी एक टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो बनाना है। आ, मैंने जानबूझ के ये सारे टॉपिक्स ऐसे टॉपिक्स रखे हैं जो बहुत डिफिकल्ट हैं। ये सारे टॉपिक्स मैं पढ़ा चुका हूँ और मुझे पता है कि ये बहुत डिफिकल्ट है। जानबूझ के मैंने डिफिकल्ट टॉपिक्स यहाँ पे डाले हैं। उसका रीज़न बहुत सिंपल है। आ, जिस तरीके से क्रिकेट में कोई बैट्समैन कितना अच्छा है ये तब समझ में आता है जब वो डिफिकल्ट पिच पे खेलता है, डिफिकल्ट बॉलर्स के अगेंस्ट खेलता है। सिमिलरली एक टीचर का क्वालिटी तब समझ में आता है जब वो बहुत डिफिकल्ट टॉपिक पढ़ा रहा होता है। तो ये आठों टॉपिक्स मेरे हिसाब से डिफिकल्ट हैं और ऐसा हो सकता है कि इस पॉइंट पे आपको इनमें से कोई भी टॉपिक बहुत अच्छे से ना आता हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप रिसर्च करो, पढ़ो, टाइम लो और फिर वीडियो बना के हमें भेजो। टाइम का प्रॉब्लम नहीं है। वी रियली वांट क्वालिटी। आप क्वालिटी डिलीवर करो। हम आपके वीडियो को पाँच चीज़ों के बेसिस पे जज करेंगे। पहला है डेप्थ ऑफ एक्सप्लेनेशन, आप कितना डीप जा करके उस टॉपिक को समझा रहे हो, that is the first thing. Second, आपका प्रेजेंटेशन स्टाइल कैसा है, आप वीडियो में बोल कैसे रहे हो, लिख कैसे रहे हो, वीडियो की क्वालिटी कैसी है, ये सब कुछ देखा जाएगा। थर्ड है फैक्चुअल करेक्टनेस, जो भी आप पढ़ा रहे हो वो सही होना चाहिए। फोर्थ है टीचिंग पेडागॉजी, आपका पढ़ाने का स्टाइल कैसा है, किस तरह के एग्जाम्पल्स यूज करते हो, किस तरह के विजुअलाइजेशंस यूज करते हो, क्या आप कोई नैरेटिव फॉलो करते हो, आपके अंदर कितनी क्रिएटिविटी है, ये सब कुछ यहाँ पे जज किया जाएगा। एंड लास्ट इज कि आप कितना इंगेज्ड रख पाते हो ऑडियंस को, वो भी हम मेजर करने की कोशिश करेंगे। और आपके वीडियो को हम इन पाँच पैरामीटर्स के ऊपर स्कोर करेंगे और जब ये स्कोर बहुत अच्छा होगा तभी आपको कॉल आएगा राउंड टू के लिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर वीडियो का लिंक शेयर करना है, गूगल ड्राइव पे आप अपने वीडियो को अपलोड करोगे और लिंक यहाँ पे शेयर करोगे। यहाँ पर हमने कुछ गाइडलाइंस और ऐड की हैं, ये आपको ध्यान देनी है वीडियो को रिकॉर्ड करते वक्त, क्योंकि अगर वीडियो अच्छा ही नहीं बना तो फिर बहुत गड़बड़ हो जाएगी, आपका सारा मेहनत बर्बाद हो जाएगा। तो ये गाइडलाइंस आप प्लीज़ फॉलो कर लेना। So in short this is the process. Step one, send us a video. Step two, live session. Step three, live session, दोनों में 4.5 के ऊपर रखना है। And that's the hiring process, ठीक है। तो आई रियली होप इस वीडियो के थ्रू मैं आपको सब कुछ समझा पाया, आ, क्यों हम हायर करना चाहते हैं, किसको हायर करना चाहते हैं, कैसे हायर करेंगे। If you ask me, I am super excited. मैं देखना चाहता हूँ CampusX को एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनते हुए जिसको जाना जाता है उसके टीचर्स के लिए, कि वहाँ पे बहुत सारे अच्छे टीचर्स हैं जो बहुत अच्छा एआई पढ़ाते हैं। And I am really hopeful कि इस कम्युनिटी में ऐसे लोग हैं जो एक्सेप्शनल टीचर्स हैं। मैं बस आप लोगों को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना चाहता हूँ, अपना ये टीचिंग टैलेंट दुनिया के सामने लाने का अपॉर्चुनिटी देना चाहता हूँ। So I really hope after watching this video आप अप्लाई करोगे। लेट्स मीट सून। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।